दोस्तों सबसे पहला मोबाइल की स्क्रीन पर देख लो, यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा loan जीरो। दोस्तों एक रुपये का भी loan अभी आपको शो नहीं हो रहा है। यहाँ पर loan की जो अमाउंट है वो जीरो है। और यहाँ पर आप देखेंगे आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा अप्लाई नाउ, इस पर मैं क्लिक करूंगा और जैसे ही मैं क्लिक करूंगा दोस्तों यहाँ पर हमसे पूछा जा रहा है कि भाई यहाँ पर loan लेने के लिए आपको यहाँ पर loan लेने के लिए, ठीक है, अपनी जो है इनकम, करंट इनकम टाइप जो है वो टाइप बताना पड़ेगा। मतलब आप किस तरीके से पैसे कमाते हैं वो टाइप आपको बताना पड़ेगा। जैसे कि मैं अभी आपको क्लिक करके दिखा देता हूँ। यहाँ पर मैं क्लिक करूंगा और क्लिक करने के बाद दोस्तों आप देखेंगे यहाँ पर नंबर एक सैलरीड को loan मिलता है, नंबर दो सेल्फ एम्प्लॉय को loan मिलता है, नंबर तीन अनएम्प्लॉयड को loan मिलता है और नंबर चार अदर कोई भी कैटेगरी का इंसान है वो भी यहाँ पर loan ले सकता है। अब दोस्तों ये जो loan मिलता है ना दोस्तों, ये किस बेस पर मिलता है तो सबसे पहले वो भी देख लें। भाई आपके पास अगर पैन कार्ड है तो भी loan मिलेगा, आधार कार्ड है तो भी loan मिलेगा। आधार कार्ड पैन कार्ड पर यहाँ पर loan मिलता है। और इस loan को लेने के लिए, ठीक है, ज़्यादा कुछ देने की ज़रूरत नहीं है। आपकी जो एज है दोस्तों, आपकी जो एज है वो होनी चाहिए एटीन प्लस, ठीक है। आपके पास पैन कार्ड आधार कार्ड के साथ साथ भारत के किसी भी बैंक में आपके पास एक अकाउंट होना चाहिए, सेविंग अकाउंट, जिसमें आप इस पैसे को ले सकते हो। अभी Live Proof मैं यहाँ पर आपको आधार कार्ड पैन कार्ड मैंने यहाँ पर लगा दिया है, ठीक है। अब यहाँ पर मैं दोस्तों वेरीफाई कर रहा हूँ इनकम कैसे। देखो यहाँ पर एक सैलरीड है, एक सेल्फ एम्प्लॉय है। मैं सेल्फ एम्प्लॉय पर क्लिक करूँगा। मैंने दोस्तों यहाँ पर सेल्फ एम्प्लॉय क्लिक कर दिया और यहाँ पर हम देखेंगे कि हमें कितने रुपए का loan जो है वो मिलेगा, कितने रुपए का loan मिलेगा। एक ऐसी एप्लीकेशन जो कि आपको instant loan प्रोवाइड करा रही है आधार कार्ड पैन कार्ड पर Zero Cibil के आधार पर। भाई आपका सिबिल स्कोर कितना भी घटिया क्यों ना हो चुका है, आपका सिबिल स्कोर आज तक बना ही नहीं है, इमरजेंसी में पैसों की जरूरत है, यहाँ पर आपको पैसा मिलेगा। तो सबसे पहले दोस्तों यहाँ पर आप देख लें, यहाँ पर आपको नीचे एक ऑप्शन देखने को मिलेगा, मिलेगा मंथली इनकम, इस पर मैं क्लिक करूंगा और जब मैं यहाँ पर क्लिक करता हूँ तो यहाँ पर बताया गया है कि भाई आपकी मंथली इनकम कितनी है। तो भाई आपकी दस हज़ार से कम है तो आप यहाँ पर सेलेक्ट करेंगे, दस हज़ार से लेकर बीस हज़ार के बीच है इसको सेलेक्ट करेंगे और बीस हज़ार से ज़्यादा है तो इसको सेलेक्ट करेंगे। देखो हर किसी व्यक्ति की अपनी इनकम होती है, हो सकता है दस हज़ार से कम में आप आते हैं तो दस हज़ार से कम सेलेक्ट कर लेंगे। तो मेरी जो इनकम है दोस्तों मैं यहाँ पर सेलेक्ट कर लूँगा, मैंने सेलेक्ट कर ली, ठीक है। अब देखो आप अपने हिसाब से जो भी आपकी इनकम है वो सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद मैं कंटिन्यू पर क्लिक करूँगा और जैसे ही कंटिन्यू पर क्लिक करूँगा मुझे कितने रुपए का loan मिलता है दोस्तों वो यहाँ पर आप देख सकते हैं। Live Proof दोस्तों कितने रुपए का loan मिला है, पचास हज़ार रुपये का loan. दोस्तों ये पचास हज़ार रुपये का loan Live Proof हमें मिला है, सिर्फ और सिर्फ बीस हज़ार इनकम मैंने बताई है। कोई भी मैंने यहाँ पर बैंक स्टेटमेंट नहीं दिया है, ऐसा नहीं है कि मैंने बैंक स्टेटमेंट दे दिया और उसको वेरीफाई कर दिया, आपके सामने सब कुछ है। अब मैं आपको बता दूं दोस्तों, अगर मैं यहाँ पर क्लिक करता हूँ, ठीक है, कंटिन्यू पर क्लिक करता हूँ और यहाँ पर देखो पचास हज़ार का loan आ गया, नीचे टेन्योर आ गया कि भाई ये loan मैं कितने दिन के लिए ले सकता हूँ। तो दोस्तों यहाँ पर आप पढ़ सकते हो एक सौ अस्सी दिन यानी कि छः महीने के लिए loan ले सकता हूँ और दो सौ सत्तर दिन यानी कि नौ महीने के लिए loan, loan ले सकता हूँ। तो जितने दिन के लिए भी loan लेना हो उसको मैं सेलेक्ट कर लूँगा। मैंने छः महीने सेलेक्ट कर लिया। अब छः महीने सेलेक्ट करने के बाद हमारे सामने आ गया कि भाई देखो आपकी जो प्रोसेसिंग फीस है वो जाएगी दो हज़ार पाँच, इसमें प्रोसेसिंग फीस भी है और जीएसटी भी है। उसके नीचे देखेंगे डिसबर्जल अमाउंट बताइए कि अगर आप पचास हज़ार का loan लेंगे तो भाई आपकी जो डिसबर्जल अमाउंट होगी वो होगी दोस्तों सैंतालीस हज़ार नौ सौ पचानवे रुपये।
उसके नीचे आप देखेंगे हमारा इस पचास हज़ार के loan पर कितना ब्याज पड़ेगा, नौ हज़ार सात सौ तीस रुपये। और यहाँ पर टोटल ड्यू कितनी है, उनसठ हज़ार सात सौ तीस रुपये। अब दोस्तों loan थोड़ा कॉस्टली है। loan कॉस्टली इसलिए पड़ रहा है कि भाई यहाँ पर हमने आधार कार्ड, पैन कार्ड मैंने पहले ही लगा दिया था और Income Proof, ठीक है, Income Proof आपके सामने बताया कि मेरी इतनी इनकम है और यहाँ पर कोई भी वेरिफिकेशन नहीं हुआ, कोई भी CIBIL score चेक नहीं हुआ, उसके बावजूद हमें यहाँ पर पचास हज़ार रुपये का loan मिल रहा है। तो इसलिए भाई loan तो महंगा पड़ता है। अगर हम Income Proof लगा देते, बैंक स्टेटमेंट वगैरह लगा देते तो loan का जो ब्याज वगैरह है वो थोड़ा सा कम हो जाता। तो यहाँ पर व्यू loan डिटेल देखने को मिलेगी, इस पर आप पूरी डिटेल देख सकते हैं। देखो यहाँ पर आप देखेंगे, अगर अभी मैं इस loan को लेता हूँ तो मेरी जो इंस्टॉलमेंट है एक जाएगी आठ नौ दो हज़ार चौबीस को, दूसरी जाएगी अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर, जनवरी और फरवरी। यानी कि दोस्तों पाँच फरवरी 2025 को मेरा जो loan है वो ख़त्म हो जाएगा। इस तरीके से आपको देखने को मिलेगी। व्यू फीस एंड डिटेल पर क्लिक करके आप यहाँ पर सारी की सारी डिटेल देख सकते हैं, ठीक है। मैं एक बार बैक करूँगा, बैक करने के बाद यहाँ पर मैं फिर से बैक करूंगा और बैक करने के बाद आपको देखने को मिलेगा कंटिन्यू, इस पर मैं क्लिक करूंगा। जैसे कंटिन्यू पर क्लिक करूंगा दोस्तों मेरा जो बैंक है वो मेरे सामने आ गया कि भाई यहाँ पर जो है, अगर मान लो आपका बैंक अकाउंट यहाँ पर नहीं आता है तो क्या करोगे, क्लिक करोगे। क्लिक करने के बाद ऐड न्यू पर क्लिक करोगे और यहाँ पर आपका जो भी बैंक है, भाई आपका किसी भी भारतीय बैंक में सेविंग अकाउंट है, उस बैंक को आप सेलेक्ट कर लोगे और उसके बाद यहाँ पर आप अपना नंबर डाल दोगे, जो भी नंबर है बैंक अकाउंट का, उसके बाद सबमिट कर दोगे और सबमिट करने के बाद आपका बैंक यहाँ पर आ जाएगा। उसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा और जैसे ही मैं यहाँ पर देख रहे हो अप्लाई पर क्लिक करूंगा, ये पैसे मेरे बैंक अकाउंट में ट्रांसफर हो जाएंगे। तो दोस्तों आज की तारीख में ऐसी बहुत सारी एप्लीकेशन है जो कि आपको instant loan प्रोवाइड कराती हैं। बस उन एप्लीकेशन के बारे में आपको सही से जानकारी होना चाहिए, जहां पर किसी भी CIBIL की ज़रूरत नहीं है, किसी भी Income Proof की ज़रूरत नहीं है। बस ये जो एप्लीकेशन आपसे ये पूछती है कि भाई आप महीने में कितना पैसा कमा लेते हो, उतना पैसा आप खुद से ही बता दो। आप स्टूडेंट हैं, हाउसवाइफ हैं, सैलरीड हैं, सेल्फ एम्प्लॉय हैं या भाई बेरोजगार हैं, तो भी आपको थोड़ा बहुत loan यहाँ पर मिल जाता है। बेरोजगार को भी यहाँ पर loan मिलता है। उसकी वजह क्या है कि अगर आप बेरोजगार हो, अनएम्प्लॉयड हो, ठीक है, तो ऐसी कंडीशन में आपको दो तीन हज़ार रुपये का loan मिलेगा यहाँ पर। और अगर आपने वो दो तीन हज़ार रुपये टाइम से रीपेमेंट कर दिए, टाइम से चुका दिए, तो उसके बाद दोस्तों आपकी जो लिमिट है वो पाँच हज़ार, दस हज़ार, पंद्रह हज़ार रुपये तक हो सकती है। तो भाई ये जो एप्लीकेशन है बड़े ही शानदार तरीके से काम करती है। अब इस एप्लीकेशन का नाम क्या है दोस्तों, इस ऐप का डायरेक्ट लिंक आपको मिलेगा वीडियो के डिस्क्रिप्शन और कमेंट्स बॉक्स में। जैसे आप लिंक पर क्लिक करोगे सीधे प्ले स्टोर पर पहुंच जाओगे। प्ले स्टोर पर पहुंचने के बाद इस ऐप को इंस्टॉल कर लेना है, केवाईसी कंप्लीट करके loan के लिए आवेदन अप्लाई कर देना है। और उसके बाद आप देखेंगे दोस्तों आपको फर्स्ट टाइम पहली बार में ही यहाँ पर कुछ ना कुछ loan जरूर मिल जाएगा। तो आशा करते हैं ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया हो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।